सद्गुरु, जलन को हमेशा एक गलत भावना के रूप में देखा जाता है, मगर ईमानदारी से कहूँ तो मेरे लिए वो काफ़ी मददगार रही है। <laughs> जलन से मुझे प्रेरणा मिलती है।
आपने क्या कर लिया?
हर बार जब मेरे दोस्त कुछ नया सीखते हैं, मेरे अंदर और भी बेहतर करने की इच्छा आती है। शायद इसीलिए मैं अपने ड्रीम कॉलेज में पहुँच पाई। तो क्या जलन वास्तव में एक बुरी भावना है या ये आपको और अच्छा करने के लिए मोटिवेट करती है?
देखिए, सौभाग्य से इन दिनों ये सब नहीं होता। जब हम बड़े हो रहे थे, खास तौर पर जब दिवाली आने वाली होती थी, दिवाली के समय छोटे शहरों में लोगों के पास एक मनोरंजन ये होता था कि वो एक डिब्बे में पटाखे भरकर उसे एक गधे की पूंछ से बाँध देते थे। जब वो फूटते थे तो बेचारा गधा यहाँ वहाँ दौड़ता था, घोड़े से भी तेज।
You think that's the way to motivate life?
क्या ये जीवन को मोटिवेट करने का तरीका है? चीज़ों को करने के बेहतर और अधिक समझदारी भरे तरीके भी हैं। अब आपको लगता है कि आपकी पूंछ जल रही है तो शायद आप दौड़ें। लोग कहते हैं, अगर कुत्ता आपके पीछे पड़ जाए तो आप सबसे तेज़ी से दौड़ेंगे। मगर मिस्टर बोल्ट, आप मिस्टर बोल्ट को जानते हैं? वो इसीलिए नहीं दौड़ा क्योंकि उसकी पूंछ में आग लगी थी। वो दौड़ता है क्योंकि उसने अपने पैर और फेफड़े इस तरह से तैयार किए हैं कि वो चाहे जिस भी तरह दौड़े, वो हर किसी से तेज है। हेलो, दौड़ ऐसी ही होनी चाहिए ना? आप दौड़ेंगे क्योंकि कुत्ता आपके पीछे पड़ा है? आप दौड़ेंगे क्योंकि आपकी पूंछ में आग लगी है? क्या आप इस तरह दौड़ना चाहते हैं? नहीं, भागने का यह सुखद तरीका नहीं है। देखिए, पहली बात यह महत्वपूर्ण है कि आप तेज दौड़ें। दूसरी बात यह कि दौड़ने का आपका अनुभव शानदार हो। क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है? हेलो, आप अपने ड्रीम कॉलेज में पहुँच गई, मगर वो नर्क भी हो सकता है। तीन साल का नर्क किसे पता? क्या यह महत्वपूर्ण नहीं है कि ये तीन साल आपके लिए एक शानदार अनुभव हो? हम्म, नहीं है? सिर्फ़ दौड़ना ही महत्वपूर्ण नहीं है, आप उसका अनुभव कैसे करते हैं, कल उसका क्या नतीजा निकलता है। मान लीजिए कि हम अपनी पूंछ में आग लगने पर दौड़े। अब हम समझ लेंगे कि लोगों को दौड़ाने का इकलौता तरीका है उनकी पूंछ में आग लगा देना। हम हर किसी का कितना नुकसान करेंगे? और मैंने गधों को रेस के घोड़े से तेज भागते देखा है, क्योंकि वो डरे हुए होते हैं। दौड़ने का यह तरीका नहीं है। कृपया अपने साथ ऐसा ना करें, अब और नहीं, ठीक है?